क्या तुम एक कहानी सुनना चाहती हो? एक लड़का है, अठारह साल का। वो अभी अभी दिल्ली आया है, दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ने। वो यहाँ आया था सिर्फ़ दो चीज़ें लेकर, एक सपना और एक टूटा दिल। और इसी टूटे दिल की वजह से उसकी सारी दुनिया बन गई थी अब वो सपना। दिल टूटा दिल्ली आने से दस दिन पहले और दस दिन बाद जब उसकी ट्रेन नई दिल्ली स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर दो पर उतरी, उसका सपना हो गया था दस गुना बड़ा। अब उसका पूरा वजूद था वो सपना। वो सपना नहीं तो सब खत्म। उसकी कहानी खत्म, वो खत्म। दिल्ली आने से पहले वो सपना आसान था, बल्कि उसका पहला स्टेप तो वो पार भी कर चुका था। दिल्ली यूनिवर्सिटी के काफ़ी जाने माने कॉलेज के लिटरेचर प्रोग्राम में एडमिशन लेकर। सपना तब आसान था, उसे राइटर बनना था। अपनी अंदर बसी कहानियों को बाहर निकालने का मौका चाहिए था उसे। अपनी इस छोटी सी कला पर काम कर कर एक छोटा सा कलाकार बनना चाहता था वो। लेकिन दिल्ली आने तक सपना इतना बड़ा हो गया कि दुनिया का सबसे बड़ा मंच भी उसके लिए छोटा हो गया। सपना बन गया जुनून, जो दिल ने खाली कर दिया, जुनून ने भर दिया। कॉलेज शुरू होते ही उसने सबसे पहले कॉलेज के ड्रामा और राइटिंग क्लब को ज्वाइन करने की कोशिश करी। क्लब की पहली मीटिंग थी, वो बड़ी खुशी खुशी गया, ये सोचकर कि अब उसके सपने को हासिल करने से उसे कोई नहीं रोक सकता। लेकिन मीटिंग शुरू होते ही उसके और उसके सपने के बीच में पहला ऑब्स्टिकल सामने आ गया, जब उसे पता चला कि क्लब की membership is by application only. जब क्लब के प्रेसिडेंट ने फ्रेशर के क्राउड से पूछा कि कितने लोग वहाँ एक्टर बनने आए हैं, तो पचास हाथ खड़े हो गए। उन्हें बताया गया कि उनमें से सिर्फ़ दस को सिलेक्ट किया जाएगा। और उसके बाद जब एस्पायरिंग राइटर्स को सेम डायरेक्शन दी गई तो और पचास हाथ खड़े हो गए और उन्हें बताया गया कि उनमें से भी सिर्फ़ दस को चुना जाएगा।
एप्लीकेशन प्रोसेस था सिंपल। हर एक्टर को एक राइटर के साथ पेयर किया जाएगा। राइटर एक ओरिजिनल स्क्रिप्ट लिखेगा और एक्टर उसे परफॉर्म करेगा। ऑडिशंस होंगी एक हफ़्ते बाद क्लब की अगली मीटिंग में। लड़का इस चैलेंज को सुनकर काफ़ी कॉन्फिडेंट था। वो जानता था कि उसके पास तो टूटा हुआ दिल है और उस दिल के अंदर बहुत कुछ है कहने को। बस उसको पार्टनर अच्छा मिल जाए। और फिर आया दूसरा ऑब्स्टिकल। मीटिंग खत्म होने पर सबको उनके पार्टनर्स असाइन किए गए। इस मोमेंट पर पता चला कि एक्टर्स हैं फिफ्टी और राइटर्स फिफ्टी वन। और उस लड़के का लक ऐसा निकला कि वो था राइटर नंबर फिफ्टी वन। क्लब के प्रेसिडेंट ने बोला कि rules are rules, no actor no writer, better luck next time. लड़के ने प्रेसिडेंट से जाकर प्राइवेटली रिक्वेस्ट किया, प्लीड किया, ऑल्टरनेट सॉल्यूशंस दिए, but the answer did not change. You need an actor to work with, no exceptions. लड़का निराश होकर वापस अपनी सीट पर बैठ गया। क्लब प्रेसिडेंट बाकी के रूल्स समझाने लगा। लड़के को लगा उसका अब यहाँ क्या काम, तो वो अपना बैग लेकर रूम के एग्जिट की तरफ जाने लगा। उसके बैकग्राउंड में क्लब प्रेसिडेंट बाकी हंड्रेड एस्पिरेंट्स, फिफ्टी राइटर्स और फिफ्टी एक्टर्स को उनके इस असाइनमेंट का टॉपिक बताने लगा। टॉपिक है एक सवाल, Tumne Kisi Se Kabhi Pyaar Kiya Hai? लड़के के कान ये सवाल सुन रहे हैं, लेकिन उसकी आँखें उसके जवाब को देख रही हैं, क्योंकि उसी वक्त एग्जिट डोर से एंट्री कर रही है एक लड़की। वो लड़की लड़के की तरफ देखकर एक सवाल पूछती है, excuse me, is this the drama club? इससे पहले कि लड़का कुछ कह पाता, उसके पीछे से क्लब प्रेसिडेंट की आवाज़ आती है, राइटर या एक्टर? लड़की कहती है एक्टर। और फिर प्रेसिडेंट कहता है, it's your lucky day then, both of you.
और वो लड़का जो एक मिनट पहले अपने सपने को अपने दिल की तरह टूटते हुए देख रहा था, अब उसी लड़के के सामने खड़ी है उसका सपना और उसका दिल। उसको फिर से प्यार होने वाला है और वो लड़का मैं हूँ। और अगर आप अब ये सोच रहे हैं कि उस दिन उस मीटिंग के बाद क्या हुआ, वेल, वही कहानी तो सुनानी है तुम्हें, क्योंकि दिल्ली वो लड़की तुम हो। वेल, तुम में से एक। दिल्ली में एक दिल है जिससे मुझे प्यार हो गया है और मुझे उसी दिल से ये बात करनी है। और क्या टाइम हुआ है यहाँ? आ almost out of time. All right, let's fast forward a bit. It's Saturday night, February 6th, 2005. Time है 12:58 AM और आप सुन रहे हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी का मिडनाइट रेडियो। मुझे इस म्यूज़िक our का ये लास्ट सेगमेंट दिया गया था अपनी कुछ कहानियाँ सुनाने के लिए, लेकिन जैसा आपने सुना, आज अपने इस पहले एपिसोड में ही मैं सिर्फ अपनी कहानी सुना पाया हूँ, क्योंकि फ़िलहाल इससे ज़्यादा ज़रूरी और कोई कहानी नहीं है मेरे अंदर। क्योंकि जो आज मैंने आपको सुनाया है वो हुआ था आज से छः महीने पहले। उसके बाद क्या हुआ और आगे क्या होगा, उस कहानी को जानने के लिए आपको वापस आना पड़ेगा अगले सैटरडे नाइट के मिडनाइट रेडियो को सुनने, क्योंकि इस शो का नाम और मेरा तुमसे जाते जाते सवाल ये है, हे दिल, Tumne Kisi Se Kabhi Pyaar Kiya Hai?